यूपी के आग्रा में बीटक शात्रा से हुए गैंग रेप मामने में यूपी पुलिस को बड़ी काम्यावी हाथ लगी है पुलिस ने दो आरोप्यों को घरबतार किया है रुबाकी की दो आरोपी अविफरार है जिनकी तलाश जारी है ठाना न्यू आग्रा के पास भगवान टौके चौराहे से मंगल वर्शाम एक इंचरिंग की शात्रा का पाहरत और चार योकों ने उसके साथ सामोहित दुशकर्म किया पोया घार के पास शात्रा लहू लुहान हालत में मिले लेडी ओलॉयल अस्पिताल में मेडिकल के बाद से एसेन मेडिकल कॉलेज में भत्ति करा आया बारा घंठे में दोसी बड़ी खटना से पुलिस के हाथ प्यार पूल कर है एससपि अमित पाठक एसन ने पहुंचे ध्यात्रा ने परिजलों का कारवाही कर आश्वासन दिया पुलिस ने मखरमा दर्श कर लिया भी मैनुवल सोर्सस से हमको जानकारी मिल सकती थी इस्थानी पूस्ताश से कुछ संधिकदों के बारे में जानकारी जुटाई गई जब वो जानकारी पीरिद परिवार के साथ शेर करी गई तो उसमें एक वेक्ति के उपर संधे ज्यादा गहराया उसकी तरफ उन्होंने इसका गटना में शामिल होना हो सकता है। इस आधार पर उस वेक्ति को आज गृफ्तार किया गया। पूस्ताज के दौरान उसने घटना कुबूल करी। उसने पूस्ताज के दौरान बाकी उन लोगों के भी नाम बताए जो उसके साथ उस समय मौके पर मौझूद थे। इसी समय बहुत नईवा बहुत सारी इसमें विशतनातों कारवाई होनी है, साथ संकलन होना है, मेडिकल की आदान जो भी साथ मेडिकल आएंगे, उनके आधार पर हम कारवाई करेंगे, जो रैलेंट सेक्शन जो इसमें एड करने की जरुवत पड़ेगी, उनको एड करेंगे. जो चार लोग कल के घटना करब में शामिल थे, उसमें से दुखी कुछा है।